हम तो सुना ही होगा Hindustan corporate of Indian limited, यानी कि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के अंदर आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। 18 से 28 वर्ष तक का युवक इसमें आराम से आवेदन कर सकता है अगर आपके पास इसकी क्वालिफिकेशन है। जी हाँ, हिंदुस्तान HCL के अंदर एक नई रिक्रूटमेंट आई है जिसमें आप लोगों को आवेदन करने का मौका मिलेगा और ये करीबन अच्छी पोस्टें हैं, भारत के सभी स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चाहे तो आप लोग इसके ऑफिशियली साइट पे जाके वहां से विज्ञापन ले सकते हैं, चाहे आप हमारे कमेंट बॉक्स में या फिर हमारे टेलीग्राम ग्रुप में या फिर इंस्टा पेज से जाके आप लोग इसकी Notification या ऑफिशियली साइट का लिंक भी ले सकते हैं। तो आज दोस्तों इसी के ऊपर बात करूंगा। जो भी डाउट हो कमेंट के साथ शेयर कीजिएगा और जो भी नए विद्यार्थी हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को किसी प्रकार की भी इस वीडियो में कहीं पर भी किसी डाउट लगे तो प्लीज एक बार सजेस्ट वाला कमेंट जरूर डाल दीजिएगा ताकि मैं उसके अकॉर्डिंग आप लोगों के लिए काम करूं। तो दोस्तों आप सभी कहीं ना कहीं किसी न किसी जॉब की तैयारी कर रहे होंगे। आज मैं इसी के ऊपर बात करूंगा। यहाँ पे देखें डिग्री, ग्रेजुएशन, डिप्लोमा, अगर इनमें से एक भी क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप इसके लिए जरूर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं बात करूं full time degree, bachelor degree होना जरूरी है, या फिर सिविल इंजीनियरिंग, एमटेक, बीटेक वगैरह की क्वालिफिकेशन होना जरूरी है, या फिर अपन बात करें डिप्लोमा धारक वाले विद्यार्थियों की जरूरी है, या फिर अपन बात करें एमबीए की क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो भी आप लोग लगा सकते हैं। ये देखिएगा, शुरू से शुरुआत करें, 30 अक्टूबर को इस विज्ञापन को जारी किया गया था। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूं, जिसमें जो भारत की नेशनल कंपनी है, जो महारत्न कंपनी है, उसके अंदर आप लोग नौकरी करना चाहते हैं तो 10 अक्टूबर से इसमें आवेदन होगा, सुबह 10 बजे से और करीबन 31 अक्टूबर तक आप लोग सभी अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आवेदन करने के लिए पोस्टों की संख्या की बात की जाए या फिर एससी, एसटी, ओबीसी और महिला वर्ग की बात की जाए तो एक टोटल 84 पोस्ट इसमें दे रखी है, जिसमें एससी, एसटी और ओबीसी की करीबन एससी की बात की जाए 11 पोस्टें हैं, एसटी की 6 पोस्टें हैं, जबकि अपन बात करें ओबीसी की 22 पोस्टें इसमें दे रखी है। जबकि जनरल कैटेगरी की बात की जाए तो सबसे ज्यादा जनरल कैटेगरी की 37 पोस्ट इसमें दे रखी है। इसी दौरान आगे आगे और चीजों की देखें, जैसे कि एज के अंदर रिजर्वेशन की सुविधा एससी एसटी कैटेगरी को मिलेगी, जबकि एनसीएल ओबीसी वाले विद्यार्थियों को भी यहाँ पे मिलने जा रही है। और जबकि अपन बात करें एप्लीकेशन फीस की तो वो भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। साथ ही आप लोगों को यहाँ पे देखना होगा application should have qualification GATE जो 2022 का स्कोर रिकॉर्ड है वो भी आप लोगों को यहाँ पे लगाना होगा और तभी आप लोग करीबन 60 से 55 परसेंट क्वालिफिकेशन आपकी होना जरूरी है, जो बैचलर डिग्री हो या बीटेक हो या फिर अदरवाइज और कोई क्वालिफिकेशन हो। अब एप्लीकेशन फीस, क्वालिफिकेशन, पोस्टों की संख्या, क्वालिफिकेशन होगी। आयु सीमा की बात करें 18 से 28 वर्ष तक का युवक इसमें लगा सकता है और साथ ही रिजर्वेशन की सुविधा 5, 10, 13, 15 के आसपास आप लोगों को मिलेगी। ये भी पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। अब इसमें सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करें तो GATE स्कोप का आपका 70 परसेंट होगा, जबकि पर्सनल इंटरव्यू में 30 परसेंट तक आपका जो नंबर होंगे वो काउंट किए जाएंगे। और इसके बाद आप लोगों को बता दें कि इसमें रिटन टेस्ट होगा या नहीं होगा उसकी बात करें तो यहाँ पे देखें, this is selection processor, this post of graduation engineering training will be two step processor. पहला स्टेप होगा GATE स्कोप जो मार्क्स होंगे आपके वो, फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा जो 30 परसेंट का होगा। I hope कि ये लाइन भी आप लोग समझ चुके होंगे। आगे बढ़े, इसमें अब देख रहे हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में। आखिरकार एप्लीकेशन फीस लेगा या नहीं लेगा। पैकेज आप लोगों को मिलेगा चालीस हजार से एक लाख चालीस हजार तक, ये आप लोगों का पैकेज होगा पर मंथ के अनुसार। और इंटरव्यू के लिए जो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उसी वक्त वेरीफाई किए जाएंगे, आप लोगों को मैसेज के जरिए भेज दिया जाएगा आप लोगों को क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है। लेकिन फिर भी आप जो भी फॉर्म में लगा रहे हैं वो डॉक्यूमेंट्स जरूर लेके जाएं। हमें बात कर रहा था एप्लीकेशन फीस के बारे में। पांच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस होगी, जबकि S C S T category को यहाँ पे कोई किसी प्रकार का पेमेंट नहीं देना, बिल्कुल फ्री होगा। How to apply की बात करें, जो post graduation engineering with training candidate और इनमें जो रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं HCL वेबसाइट पे उपलब्ध होगी, वहां पे जाके आप लोग लिंक पे क्लिक करें और वहां से आप सबमिट करवा सकते हैं। फिर उसके बाद आपका अपॉइंटमेंट होगा, फिर जाके आप लोगों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो I hope कि विज्ञापन अगर पूरा देखेंगे तो पूरी जानकारी देने में बहुत टाइम लगेगा, लेकिन मैं यहाँ पे बात करूं आप लोगों को बैचलर डिग्री वाले विद्यार्थी पाँच सौ रुपये application fees, selection process, interview के आधार पे ये चीजें आप लोगों को क्लियर करनी होगी। I hope कि वीडियो अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों आज का इतना ही, नई अपडेट के साथ फिर एक और नए वीडियो की शुरुआत करेंगे। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कैसा लगा। Thank you, जय हिंद।